Hello everyone, welcome back to the Shuchita Classes. तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो में हमें LCM निकालना है निकालना है लीस्ट कॉमन फैक्टर जो है, least common multiple हमें निकालना है 20, 25 एंड 30 का। ठीक है, तो आइए इसे देखते हैं कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पर हमने एक ये वर्टिकल लाइन ले रखी है और इस तरह से कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस जो है वो बना रखी हैं। इसमें अब हम क्या करेंगे कि इन नंबर्स को जिनका हमें LCM निकालना है उन नंबर्स को हम यहाँ पर लिखेंगे। ये हमने लिख लिया 20, फिर 25, फिर 30। ठीक है, इस तरह से हमने क्या किया, नंबर को लिख लिया। अब हम क्या करेंगे इसमें कि हमें जो सबसे छोटे से छोटा जो नंबर है, जैसे कि जो प्राइम नंबर है, है ना, जो कि अपने ही टेबल से केवल डिवाइड होता है, उससे हम इसको, इन नंबर्स को डिवाइड करेंगे। ठीक है, तो जो सबसे छोटा नंबर है वो प्राइम नंबर, वो क्या है, 2 है। तो हमने इसे 2 से यहाँ, यहाँ पे हमने क्या किया, 2 लिख लिया। अब हम इस 2 से 20 में डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर जब 20 में डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, 2 में हम जब 20 से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, 10 आता है। ठीक है, अब यहाँ पर जो है 25 है, ये यहाँ पर क्या है, ऑड नंबर है। ठीक है, तो ये ऑड नंबर है 5 है, तो 2 की टेबल में कभी भी 5 नहीं आता है। तो इस नंबर को हम क्या करेंगे, ये नंबर जो 25 है वो 2 से डिविजिबल नहीं है, 2 से भाग देने पे ये डिवाइड नहीं होता है, तो इसको हम क्या करेंगे, एज इट इज़ लिख लेंगे। ठीक, नेक्स्ट नंबर हमारा क्या है, 30 है। ठीक है, तो 30 में जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, 15 आ जाएगा। ठीक, 15 टू ज़ा क्या होता है, 30, तो यहाँ पे 15 आ गया। अब हम क्या करेंगे, हम फिर से इसे 2 से डिवाइड करेंगे। ठीक, फिर हमने यहाँ पे क्या किया, 2 लिख लिया। 2 से हम जब 10 में डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, 5 आता है। 25 2 से डिवाइड नहीं होगा, इसको हम बिल्कुल एज इट इज़ लिख लेंगे, इसको कुछ नहीं करना है। फिर 2 से 15 में जब हम डिवाइड करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा कि ये फिर डिवाइड नहीं होगा क्योंकि ये ऑड नंबर है 15, तो ये इसको भी हम क्या करेंगे, एज इट इज़ लिख लेंगे। ठीक, अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे, अब देखो 2 से कोई भी नंबर डिविजिबल नहीं है, ठीक, ना 5 ना 25 ना 15। अब हम नेक्स्ट नंबर जो प्राइम नंबर है वो क्या होता है, 3 होता है। अब हम इसको क्या करेंगे, 3 से डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 3 लिख लेंगे। अब हमने 3 से 5 में डिवाइड करने का के लिए टेबल जब पढ़ेंगे तो क्या होगा, 3 टू ज़ा 6 हो जाएगा। तो 5 जो है वो 3 से डिविजिबल नहीं है, तो इसको हम क्या करेंगे, एज इट इज़ लिख लेंगे।
ठीक, फिर 25 जो है वो भी थ्री से क्या हो रहा है, डिवाइड नहीं हो रहा है, तो 25 को भी एज इट इज़ लिख लेंगे। 15 जो है वो थ्री से डिवाइड हो रहा है, तो इसमें थ्री से जब हम 15 को डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, फाइव टाइम्स जाएगा, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो ये फाइव टाइम्स जाएगा, तो हमने यहाँ पे क्या किया, फाइव लिख लिया डिवाइड करके। अब देखो थ्री से अगर हम फिर से थ्री से डिवाइड करना चाहें तो क्या फाइव है, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, फाइव है, जो कि क्या है, थ्री से डिविजिबल नहीं है। तो अब हमें नेक्स्ट नंबर जो है वो क्या है, टू हो गया, थ्री हो गया, नेक्स्ट हमारा प्राइम नंबर क्या होता है, फाइव होता है, ठीक है, जो कि अपनी ही टेबल से डिवाइड होता है, प्राइम नंबर्स जो कि अपनी ही टेबल से डिवाइड होते हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे, तो फाइव वन ज़ा फाइव हो गया, यहाँ पे हम वन लिखेंगे। फिर फाइव से ट्वेंटी फाइव में डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव टाइम्स जाएगा ये, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, तो हम यहाँ पे फाइव लिख देंगे, ठीक है। अब फाइव से फाइव में डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, तो यहाँ पे वन लिख देंगे, ठीक। नेक्स्ट टाइम हम क्या करेंगे, फिर से फाइव से डिवाइड करेंगे, वन को हम एज इट इज़ लिख देंगे, फाइव में फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, और यहाँ पे वन को एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक है। अच्छा, अब जो है अब हमें क्या करना है, LCM, LCM is equal to क्या होगा, अब ये जो नंबर्स हैं इन सबको हम लिख लेंगे, टू, फिर ये क्या हो जाएगा, two multiply by two multiply by three multiplied by five multiplied by five, ठीक है। मैच करा लो इसको, two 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 three three five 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 five, ठीक। अब इस तरह से अब हमने लिख लिया। अब हम इसे क्या करेंगे, आपस में सबको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। फाइव फाइव ज़ा क्या होता है, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा क्या होता है, सेवेंटी फाइव, ठीक। सेवेंटी फाइव टू ज़ा क्या होता है, one hundred and fifty, one hundred and fifty में जब टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, थ्री हंड्रेड, ठीक। जब आपस में इन सबको मल्टीप्लाई करके देख लेना तो यह क्या आया, थ्री हंड्रेड, और यही जो है वो क्या होगा, इसका LCM होगा। तो LCM of, LCM of twenty, twenty five and thirty is equal to three hundred, ठीक है। और यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नहीं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much.